तो चलिए आज के इस वीडियो क्लास में सभी बच्चों का स्वागत है और आज हम लोग इंग्लिश का chapter five I had a dove को पढ़ेंगे। i had a dove जो कविता है बच्चों, पोयम है, वह जॉन कीट्स के द्वारा लिखी गई है, ठीक है, जॉन कीट्स। और इसमें एक कबूतर है, डव को हम क्या कहते हैं हिंदी में, कबूतर, ठीक है। एक कबूतर है जिसे पिंजड़े में कैद करके पाल, आ, किसी ने रखा है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। Have you seen a bird in a cage? क्या केज का अर्थ होता है बच्चों पिंजड़ा, ठीक है, जिसमें पक्षियों को हम रखते हैं केज, इसको कहते हैं पिंजड़ा। तो कह रहा है have you seen a bird in a cage, क्या तुमने कभी किसी चिड़िया को केज में यानी कि पिंजड़े में देखा है? How does it feel? Feel का अर्थ होता है महसूस करना, हाउ का अर्थ कैसे। तो कैस, how does it feel, जब चिड़िया किसी पिंजड़े में रहता है तो वह कैसा महसूस करता है, ठीक है। देयर, वह कैसा, यहाँ पर वह कैसा महसूस करता है। Would you like to be shut in a room forever? Ever मतलब हमेशा के लिए। तो कह रहा है क्या तुम्हें पसंद आएगा अगर तुम्हें किसी रूम में हमेशा के लिए बंद रहना पड़े? शट मतलब रूम में बंद रहना पड़े, in a room forever. तो क्या तुम्हें पसंद आएगा कि अगर तुम्हें किसी कमरे में हमेशा के लिए बंद कर दिया जाए? Give reasons for your answer. Give मतलब दीजिए, रीजन मतलब कारण, फॉर योर आंसर अपने उत्तर का। तो ये प्रश्न का जो उत्तर देना उसका कारण बताना है। तो कारण क्या हो सकता है बच्चों? सीधा सीधा कारण यही हो सकता है कि किसी को भी बंद कमरे में रहना पसंद नहीं आएगा। हमें बंद कमरे में रख दिया जाए, टाइम से खाना दिया जाए, हमारी स्वतंत्रता हमसे छीन ली जाए, हमें क्या करना है, हमें कैसे करना है, हमें कहाँ जाना है, हमारी सारी आजादी छीन ली जाए, हम किसी से बात नहीं कर सकते, बोल नहीं सकते, तो क्या हमारा मन लगेगा? हमारा मन बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा, हमारा जीवन ही अच्छा नहीं लगेगा। तो हमें बिल्कुल पसंद नहीं आएगा कि अगर हमें किसी कमरे में बंद कर दिया जाए। तो यह कविता इसी कबूतर के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। i had a dove. तो देखिए यहाँ पे जो टाइटल है पोयम का, i had a dove मतलब मेरे पास एक कबूतर था। हैड का अर्थ है यहाँ बच्चों था। i had a dove, मेरे पास एक कबूतर था, ठीक है। तो i had a dove, मेरे पास एक कबूतर था। And the sweet dove died. Died means मर, आ, मर जाना, ठीक है। और एंड मतलब और, और वह स्वीट प्यारा, और वह प्यारा कबूतर मर गया, ठीक है।
And I have thought, and means और, आई हैव थॉट मैंने सोचा, थॉट मीन्स सोचा, मैंने सोचा it died of grieving. Grieving का अर्थ होता है बच्चों शोक करना, ठीक है। शोक का अर्थ मतलब बहुत दुख, गहरी उदासी, कोई किसी बहुत बड़ा दुख, ठीक है। तो मैं, मैंने सोचा कि वह किसी शोक से मर गया। नेक्स्ट हमारा लाइन है ओह what it could grieve for, ठीक है। जैसे हम हिन-, अ, जब हम बात करते हैं या किसी, अ, दुख के बारे में सोचते हैं या दुख होता है तो हमारे मुंह से ओह की आवाज निकलती है। तो यहाँ पर ओ का मतलब यही है ओह, what it could grieve for, ठीक है। मतलब इसके, अ, लिए क्या शोक हो सकता है। कुड मतलब सकता, ग्रीव मतलब शोक। तो कह रहा है इसके लिए क्या शोक हो सकता है, किसके लिए बच्चों, तोता के लिए, डव के लिए। तो कह रहा है ओह what it could grieve for, इसके लिए क्या शोक हो सकता है। Its feet were tied with a silken thread of my own hands weaving. तो, अ, फीट का अर्थ है पैर इसके, टाइड मीन्स बंधा हुआ, सिल्कन थ्रेड यानी कि रेशमी धागा, of my own hands, my own hands मतलब मेरा खुद का हाथ, वीविंग का अर्थ यहाँ हो गया बुनना। तो इसका मीनिंग क्या हुआ बच्चों, इसके पैर मेरे ही हाथ की, अ, बुनाई के रेशम धागों से बंधे थे, ठीक है। इट्स फीट, इसके हाथ, ठीक है, इसके हाथ मेरे ही बुनाई के रेशम धागों से बंधे थे, टाइड मतलब बंधे थे, ठीक है। स्वीट लिटिल फीट, प्यारा छोटा सा पैर, ठीक है। Sweet little feet, little means छोटा, स्वीट मीन्स प्यारा, प्यारा छोटा सा पैर। वाई शुड यू डाई, ठीक है, वाई शुड यू डाई, तुम्हें क्यों मरना चाहिए। शुड मीन्स चाहिए, वाई मीन्स क्यों। तो कह रहा है छोटे से प्यारा सा, अ, तुम्हारा पैर, तो कह रहा है वाई शुड यू डाई, तुम्हें क्यों मरना चाहिए। Why should you leave me sweet bird why, कह रहा है तुमने, अ, तुमने मुझे क्यों छोड़ा प्यारी चिड़िया, क्यों, ठीक है। Why should you leave me, तुमने मुझे क्यों छोड़ा। स्वीट बर्ड, प्यारी चिड़िया, वाई, क्यों। नेक्स्ट हमारा लाइन है you lived alone in the forest tree. Forest tree मतलब जंगल के पेड़। तो कह रहा है you lived alone in the forest tree, alone means अकेले, लिव्ड मीन रहना। तो कह रहा है तुम जंगल में अकेले रहते हो। You lived alone in the forest tree, तुम जंगल में अकेले रहते हो।
वाई क्यों, प्रीटी थिंग, कह रहा है वाई क्यों, प्रीटी थिंग मतलब अच्छी बात है, प्रीटी मतलब अच्छी, थिंग मतलब यहाँ सामान को लेकर या किसी चीज को लेकर नहीं है बच्चों। प्रीटी थिंग का यहाँ कहने का उसका अर्थ है, देखिए यहाँ पे स्लैश का साइन है और इससे ये पता चलता है कि इसका अर्थ होगा यहाँ पे अच्छी बात है। Would you not live with me, क्या तुम मेरे साथ नहीं रहोगे। Would you not live with me, ठीक है, लीव मतलब रहना। तो कह रहा है क्या तुम मेरे साथ नहीं रहोगे, प्रश्न पूछ रहा है। I kissed you oft and gave you white peas. Peas का अर्थ होता है बच्चों मटर, ठीक है, और यहाँ ऑफ्ट का अर्थ होता है ऑफन, ठीक है, मतलब अक्सर। तो कह रहा है मैं तुम्हें अक्सर प्यार करता हूँ और तुम्हें सफेद मटर देता हूँ। सफेद मटर उसे क्यों देता है बच्चों? खाने के लिए देता है। और उस कबूतर को वो अक्सर प्यार करता है, किस्ड मतलब प्यार करता है, उसे चूमता है। तो I kissed you oft and gave you white peas, मैं तुम्हें अक्सर प्यार करता हूँ और तुम्हें सफेद मटर देता हूँ। Why not live sweetly as in the green trees, green trees मतलब हरे पेड़। Why not live sweetly, तुम क्यों नहीं प्यार से रहते जैसे हरे पेड़ में रहते हो, ठीक है। तो कह रहा है why not live sweetly, sweetly मतलब प्यार से। तो कह रहा है तुम क्यों नहीं प्यार से रहते जैसा कि तुम हरे पेड़ पे रहते हो। तो देखिए इसका i had a dove का मैंने हिंदी अनुवाद यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है। तो पहले एक बार हम लोग इसको भी देख लेते हैं हिंदी अनुवाद को। I had a dove and the sweet dove died, मेरे पास एक कबूतर था और वह प्यारा कबूतर मर गया। And I have thought it died of grieving, और मैंने सोचा वह शोक से मर गया। ओह what it could grieve for, ओह इसके लिए क्या शोक हो सकता है। Its feet were tied with silken thread of my own hands weaving, इसके पैर मेरे ही हाथ की बुनाई के रेशम धागे से बंधे थे। Sweet little feet why should you die, मीठे छोटे पैर तुम्हें क्यों मरना चाहिए। Why should you leave me sweet bird why, तुमने मुझे क्यों छोड़ा प्यारी चिड़िया क्यों। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा You lived alone in the forest tree, तुम जंगल में अकेले रहते थे। Why pretty thing would you not live with me question mark, ठीक है, यह प्रश्न पूछ रहा है। क्यों, अच्छी बात है, क्या तुम मेरे साथ नहीं रहोगे? I kissed you oft and gave you white peas, peas means मटर, ठीक है। मैंने तुम्हें अक्सर प्यार किया और तुम्हें सफेद मटर दिया। Why not live sweetly as in the green trees, तुम क्यों नहीं प्यार से रहते जैसे हरे पेड़ों में रहते, ठीक है। तुम मेरे साथ प्यार से क्यों नहीं रहते जैसे तुम हरे पेड़ों में रहते हो। तो हमारा, अ, ये हिंदी ट्रांसलेशन इस कविता का है। नेक्स्ट वीडियो क्लास में बच्चों हम लोग इसका question answer, next video class में हम लोग इसका क्वेश्चन आंसर करेंगे। तो इस कविता में देखा बच्चों हमने, जॉन कीट्स जो पोएट हैं वह जो है कबूतर को, अ, कहते हैं कि हम उस कबूतर को बहुत प्यार करते थे और यह क-, कबूतर जो है काफी प्यारा कबूतर है, लेकिन इस कबूतर को वो प्यार करते थे और इसे पिंजड़े में बंद रखते थे। इस कबूतर को कभी भी यह पसंद नहीं था कि वह पिंजड़े में बंद रहे, वह आजाद होकर उड़ना चाहता था, अपनी, अ, जिंदगी को आजादी से जीना चाहता था। किसी भी पक्षी को बच्चों पिंजड़े में रहना पसंद नहीं है, ठीक है, इसलिए वह शायद किसी शोक के वजह से वह मर गया। तो पक्षियों को हमेशा कोशिश करना चाहिए कि हम पिक्ष-, अ, पिंजड़े में बंद करके ना रखें, ठीक है।